हेलो अब्रिवान वेल्कम टो एक्जाम आइडियल एक्जाम आडियल फैमिली में आपका स्वागत है माइने में जंकित आइम फ्रम भोजपूर बिहार आपकोलिफाइट एयर फॉर्स एक्जाम बट्रू तुम मेडिकल डेजन आइट इसक्वाइड एंड हीर इज माई रेड करने की सोच रहे हैं या तयारी और डिक रते हैं उन सबस्क्रेट के लिए ये विडियो बहुत ही इनपावर्टेंट होने वाला है में एक गलती जो हर बच्चा करता है obviously हम भी करते थे या आने वाले बच्चे भी कर रहे हैं तो गलती आप लोग को नहीं करना है चलिए वीडियो को बिना किसी देर के सुर करते हैं सो फर्स्ट अफॉल हम बात करेंगे कुछ इंट्रोड़क्शन के बारे में या वीडियो एयर फोर्स ने भी कोष्टगाट सभी के लिए इंपोर्टेट है इंट्रोड़क्शन के रूप में हम इतना जान लेते हैं कि यह एक्जाम जो होता है वो तीन फेज में होता है रिटेन टेस्ट फेज़ वन फिजिकल टेस्ट फेज टू एंड मेडिकल टेस्ट ओविएसली इस वीडियो में हम मेडिकल टेस्ट के बारे में ही बात करने वाल होता है रिटेन टेस्ट और फिजिकल टेस्ट यह दो ऐसे टेस्ट है एरफोर्स में जो कि आपको सेल्फ एफ़र्ट आप जितना मेहनत करेंगे उसके अनुसार उतना आपका वैसा ही बेहतर होता चला जाएगा लेकिन मेडिकल टेस्ट एक ऐसा टेस्ट है जिसमें आप आपके अपने बडी के ऊपर विशेश रूप से ध्यान देना पड़ता है ठीक है तो कोई भी स्टुडेंट्स जो मेडिकल जो एरफोर्स का तयारी करते हैं उनको सबसे पहले सुपरफिसियल चेक जो प्री मेडिकल टेस्ट करते हैं यदि आप इसके लिए सक्षम नहीं है तो एक आसान सा एक्जामपल जैसा एक छोटा सा काम कर सकते हैं जो नियरेस्ट गुबर्वन्ट होस्पिटल होता है वहाँ पर जाकर यदि आप उस होस्पिटल में जाकर अब यदि आप बोलेंग का खर्च नहीं बैठता है मात्र पाच दसर का जो वहां का जो फॉर्म होता है कटाने में वहीं जो लगेगा और कोई विशेश खर्चा नहीं आता है तो आइधिंग यह सबसे बेटर है और कोई भी शुडेंट जो एयर फोर्स या नेभी या कोश्ट किसी भी डिफेंस एक करें कोई त्रूटी हो और आपको जब फेज़ टूल क्लियर होने के बाद आपको मालूम चलेगा तो उस समय आपके पास इतना टाइम नहीं बचेगा कि आप उस इसू को ट्रीटमेंट करा सके या क्यूर करा सके जो कि मैं आगे अभी बात करने वाला हूँ उन सभी ओर्गेंस का या उन सभी टेस्टों का एक बार जरूर अपने नियरेस गुबर्मेंट होस्पीटल में जाकर चेग कराना है सबबलन क्यों एके आगे क्यों बढ़ते हैं तो आगे हैं कौन-कौन से मेडिकल टेस्ट येयर्फेरस में होते है या क्योंन कौन से हैं जो आपको Government Hospital में जाकर कराना है तो सबसे पहले ENT ENT मतलब Ear, Nose and Throat Ear, Nose and Throat का आपको जाच करना है सबसे विशेश करका फोकस जो है वो Ear या नोज पर ही करना है क्योंकि Ear और Nose में बहुत सारे बच्चे डिस्क्वालिफाई हो जाते हैं इयर में क्या होता है कि किसी भी स्टुडेंट का जिनका कान के चदरे में सिद्र होता है या कान इयर से पस निकलता है या सुनाई कम पड़ता है तो इसका जाच कराएं नोज में क्या होता है किसी स्टुडेंट का डिनेस होता है ना की हड़ी टेनी होती है तो ँसका जाज करा है त्रोट में कोई infection है उसका जाज करा है अगर ऐसा को what infection या ऐसा त्रोटी आपके body में है तो इसका अबिशल का राए उसका treatment करा आए अगर आप पहले से हिं जाज कराकर त्रोट है civ 2 परचंट आपका वह वह भीमारी जो हो ठीक हो जाएगा और अप एए यह भी एक एयर फोर्स के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट टेस्ट है आई टेस्ट आई टेस्ट में क्या होता है सबसे पहले वीजन की जाच होती है वीजन में जो आपका एयर है वह वह विदावट एस्पैक्टिकल 6x6 होना चाहिए या बहुत सार मेडिकल स्टेंडर होते है अलग-अलग ट्रेड के लिए अलग-अलग मेडिकल स्टेंडर रखे गया है किसी के लिए 6x9 भी अलाव है कलर विजन कलर विजन एक ऐसा हुमर बड़ी डिसॉडर है अगर आपको अगर यह हो जाता है तो आप एयर फोर्स मेडिकल के लिए पर्मानेंटली अन्पिट हो सक यह हो जबता है कालर मिजन इसलिए आपको कलर विजन टेस्ट कराना भी जैरूर्य है ताकि आपको मालूं चलें अगर आप मेडिकल क歌 अनी वाले फ्यूचर को सेक്ड लूच़् कर सकते हैं आपको होने ही चाहिए पर्तेक जो आपके टीत होते हैं पर्तेक उन पर Come on १ं। एक फॉइंट मिलता है और टोटल वजय आपको फोर्टिन से क्लिट से तोपॉइंट नहीं चाहिए दूसरा को पर open bite open bite में क्या होता है कि किकी का ऊपर का जो जाव होता है वो बाहर की तरह निकला होता है close bite में वो जाव भीतर की तरह धसा रहता है तो इन सब काप जाज कराएं अगर यह आपके पास आए तो किसी dentist से पास जाकर आप अपने दात में पीन लगा कर उसका सुधार कर सकते हैं जो की अप्रोक्स थ्री या फॉर्थ मन्थ में आपका जो ओपेन बैट या कोलोज बैट समसे आए वो क्यूर हो सकता है नेक्स्ट है कैविटी बहुत सारे बच्चे को कैविटी होता है अगर आपके टीथ में कैविटी है तो आप इसको फिलब कराएं आपका वहांपर कोई परिसाइज नहीं होगी कोई आपका पॉइंट नहीं कटेगा नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट है प्राइबेट पार्ट्स प्राइबेट पार्ट्स में हाइड्रोसील वैरिकोसील फाइल एड़ एटीसी का जांच होता है हाइड्रोसील क्या होता है कि अगर आपका जो एक टेस्टीज है दुसरे टेस्टीज के दूवर में बहुत ज्यादा बड़ा होता है तो यह आपके लिए वहाँ पर समस्या जाता है जो कि एरफुर्स मेडिकल में आपको यह समस्या कर सकती है नेक्स्ट है पाइल्स पाइल्स आप समझते हैं ओंगे बावासीर अगर आपको बावासीर है तो आप इसका ट्रीट्मेंट कराएं और बहुत सारे ऐसे प्राइबिट पार्ट्स में ऐसे बीमारी हैं जै यह होती है इसमें बहुत सारे सब्सक्राइब इसमें सब्सक्राइब निकलते हैं पर दो cancer gener生 होता है अबनेचम गशेट पर नेपल्ट्स प्रीच मेडिक समिंट लन्स फ्लाइटी अब दोचार ऐसे disorder या बीमारी या इल्नेस हैं जिनका आप regular exercise से उसको ठीक करा सकते हैं जैसे बोल लेग हुआ बोल लेग है अगर आप regular exercise करते हैं फिजिकल ओवर करते हैं तो यह बोल लेग जो है वह दो स्टेंड से दो महीने के अंदर या पूरा नॉर्मल हो जाएगा sweet palm अगर आपको है तो आप किसी भी अस्कीन के जो डॉक्टर होते हैं उनसे मिलकर आप इसका treatment करा सकते हैं disorder body parts किसी भी body parts जो है वह आपका organized रहना चाहिए उसमें किसी परकार के disorder नहीं रहना चाहिए आपके बड़ी में कोई infection तो नहीं है fracture अगर आपको हुआ है तो आप उसका जाज करा है उसका कोई अभी तक कोई disorder fracture के कारण तो आपके बड़ी में नहीं आया है अगर कोई disorder नहीं आया है तो आप बिलकुल medical के लिए fit हो सकते हैं नेक्स्ट है carrying angle आपका हाथ जो है वो जो elbow है वो बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए नेक्स्ट है flat foot अगर आप अपने पैर को अगर पानी से भिंजा कर अगर चलेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि आपको flat foot है कि नहीं जो फ्लैट अथी यह होता है foot होता है उसके पैर के अंदर एक खड़ा जैसा बना रहता है जो कि एक प्रतेक human के अंदर ऐसा होना अनिवार है अगर आपके अंदर यह पुरा flat है यह तावा जिसको बोलते हैं अगर पुरा flat है तो आप air force medical में reject हो सकते हैं अब next medical की बात करें तो next है ECG ECG and BP ECG और BP जो है इसमें basically आपके heartbeat को देखा जाता है ECG जो है totally आप पर depend करता है कि आप ECG के टाइम पर कैसा behave करते हैं अगर आप बहुत ज्यादा frustrated हो जाते हैं या बहुत सारा stress ले लेते हैं अपने आप पर तो अब यह सी बात है कि आपका ECG का जो graph जो बनता है वो आपका beyond the limit बन जाएगा जिसके कारण आप medical में reject हो सकते हैं इसलिए ECG करते समय आप ध्यान दें कि आप हमेशा happy mood में रहें उस समय मुश्कराते रहें ज्यादा stress ना लें stress free रहें और BP यह नॉर्मल सी जाच होती है टेस्ट होती है जिसमें आपको BP की जाच होती है और एक बात ध्यान रखना है कि BP जाच करते समय जो बीप जो नापन होएगा तो आप बात है कि आपका heart beat बढ़ जाएगा जिसे कारण आप medical unfit हो सकते हैं अब बात करेंगे कुछ important tips के बारे में जो वैसे बचों के लिए जो की preparation जो है वह स्टार्ट करना चाहते हैं जो बचे Air Force ने भी कोस्टगार्ट का प्रिपरेशन अब से चालू करने वा आपको यह बात ध्यान रखना चाहिए कि आप defense की त्यारी करना है इसके लिए आपका केवल अच्छे से पढ़ना और केवल फीजिकल ही जलूरी नहीं है बलकि आप कितना healthy हैं कितना fit हैं यह भी बहुत ज्यादा important है एक discipline life को जीएं अपने आपको स्वस्थ रखे healthy dieting अच्छा भोजन करें ज्यादा fast food पर ध्यान ना दें फीजिकल वर्क करें जितना possible हो सके avoid overuse of mobile tv atc mobile या tv का overuse करना बंद करें टैटूज को avoid करें अपने बड़ी पर यहां वहां टैटूज बनाने से अपने आपको रोकें avoid clean ear wax self अपने आप से कितने बच्चों का ऐसा आदत होता है कि वह बाइक की कीव से अपने कान को साफ करने लगते हैं या कोई pencil या pen से अपने कान को साफ करने लगते हैं या ear buds से भी बहुत सारे बच्चे साफ करते हैं तो इसको आपको पूर्ण रुप से avoid करना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका ear drum damage हो सकता है जिसके कारण आप ear force medical में surely surely आप reject होंगे अगर आपका ear drum चोटी हो जाएगा या आपके ear drum पर कोई दाग धबा हो जाता है तो तो ear wax साफ कराने के लिए आपको किसी भी ENT specialist doctor से मिलना चाहिए न कि अपने earbuds से ही या कान में रुई डाल कर अपने से ही साफ बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए नेक्स्ट है ओबर इटिंग ओबर इटिंग में आप वैसे बचे जो इनका वेट एक लिमीट से ज़्यादा है वो ओबर इटिंग से बचे हैं keep smiling always and this is necessary for all कि आप हमेसा सदय मुश्कुराते रहें एक स्वस्त जीवन जीएं ताकि आप कोई आने वाले future में कोई सी भी तरह की कोई medical issue ना हो और आप medical examination को अराम से पास कर सकें नेक्स है tips for medical test for those who have qualified phase 2 वैसे बचे जो फेज 2 क्वालिफाई कर चुके हैं वो medical के समय या medical के दो-चार दिन पहले तक क्या करें क्या ना करें उसके बारे में हम बात करने वाले हैं सबसे पहले follow instruction given at ASD जब आपका phase 2 होगा तो ASD पर जो instruction दिया जाएगा जैसे कि सामको साथ बज़े के बाद आपको नहीं खा कराना है अंडर-arms, teeth, ear wax यह सब clean करके जाना है तो जो जो instruction आपको मिलेगा उस instruction को आप बख्फू भी उसको जैसे जैसे आपको बोलेंगे वैसे वैसे करके आपको जाना है नेक्स है clean ear by expert, ear जो है वो किसी जोला चाप डॉक्टर से साब कराने के चकर में ना रहे नहीं तो अगर आपके ear के जो असकीन्स होते हैं उसके उपर अगर दाग या धबा भी आ जाता है तो आप medically unfit हो सकते हैं और ear wax जो है वो clean आपको medical के 10 या 12 दिन पहले ही कर लेना चाहिए कि अगर किसी परकार का दाग या धबा आता है तो वो अप self में recover हो सके next है confident, अपने आपको थोड़ा confident रखे, normal behave करे, conversation with others, एक दुछरे से बात दे करे ताकि अपने आपको stress फिरी रख सके healthy sleep, medical के दिन पहले या एक रात पहले आप अच्छी से नीद लेकर ही medical में जाए, keep yourself in happy mood और medical में आप अपने आपको हमेशा happy mood में रहें, तो I hope जो भी आपको doubt होगा, वो clear हो गया होगा, अगर इसके बाद भी अगर आपका कोई doubt बचता है या आप हमसे कोई सलाह लेना चाहते हैं, या कोई questions अगर आपके मन में है जो आपसे पूछना चाहते हैं, तो आप basically हम मेरे whatsapp number 9060797649 पर हमें whatsapp कर सकते हैं, हम definitely आपसे contact करेंगे, जो आपका issue होगा उस पर बात करेंगे, thank you and jahind, अगर आप नए हैं YouTube चैनल पर तो इस चै अपोर्ड करें, वीडियो को लाइक करें, thank you and jahind, bye bye to all